उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव चंद कदमों की दूरी पर है। प्रदेश में क्या हालात हैं, इन तमाम मुद्दों पर बातचीत के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं उत्तर प्रदेश में आम आदमी की आवाज़ sanjay singh जी। संजय जी, बहुत बहुत स्वागत है चुनाव पे।
जी नमस्कार, आपके दर्शकों को नमस्कार।
संजय जी, मेरा पहला सवाल यही है, जो विपक्ष हमेशा बोलता रहता है कि जो आम आदमी पार्टी है वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना है, वो रेस में कहीं है ही नहीं।
देखिए, पिछले एक डेढ़ वर्षों में जितनी लड़ाई आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने लड़ी है उत्तर प्रदेश में, मैं समझता हूं कि आज तक यूपी के इतिहास में बीजेपी से लड़ने वाली कोई और पार्टी इतना ज़्यादा जमीन पे नहीं लड़ी। बिकरू कांड हुआ, हमने आवाज़ उठाई। जल जीवन मिशन के हजारों करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ, हमने आवाज़ उठाई। इंद्रकांत त्रिपाठी व्यापारी की हत्या हुई, हमने आवाज़ उठाई। तीन बार के पूर्व विधायक निवेंद्र मिश्रा की हत्या हुई, उस मामले को हमने उठाया। खुशी दुबे का मामला हमने उठाया। सतीश चंद्र द्विवेदी जो बेसिक शिक्षा मंत्री हैं, उनके भ्रष्टाचार का मामला हमने उठाया। कस्तूरबा में बच्चियों के भोजन का पैसा खा लिया गया, नौ करोड़ रुपए, वो मामला हमने उठाया। कोरोना की महामारी में ऑक्सीमीटर 800 रुपए का 5000 में खरीदा गया, 1600 का थर्मोमीटर 13000 में खरीदा गया। कोरोना की महामारी में 12000 का ऑक्सीजन सिलेंडर 55000 में खरीदा गया। इतने सारे भ्रष्टाचार और महाघोटाले हमने उठाए। महिला सुरक्षा का सवाल हो, चाहे नौजवानों के रोजगार का सवाल हो, चाहे शिक्षा मित्रों का सवाल हो, चाहे किसानों का सवाल हो, किसान के फसल के दाम का मामला हो, या ये तीनों काले कानून वापस लेने का मामला हो, सड़क से लेकर संसद तक आम आदमी पार्टी लड़ते हुए उत्तर प्रदेश में दिख रही है। और इसी के कारण आप देखिए, जो पिछले दिनों हम लोगों की तिरंगा यात्रा हुई लखनऊ में चौदह तारीख को, उसके बाद आगरा में उनतीस तारीख को, और आज नोएडा में होने जा रही है, चौदह तारीख को फिर अयोध्या में होगी।
जी जी
जितना बड़ा जन समर्थन इसमें मिल रहा है, ये अपने आप में चौंकाने वाला है।
हम्म
चालीस लाख मतदाताओं ने हमें पंचायत चुनाव में वोट दिया, तिरासी हमारी जिला पंचायत सदस्य की सीटें हम लोग जीत कर आए। तो एक बड़ा जन समर्थन उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी को मिल रहा है और आम आदमी पार्टी के लिए उत्तर प्रदेश की जनता इस बार अपना प्यार, समर्थन और वोट देने को तैयार है। हमने दिल्ली के मॉडल को उत्तर प्रदेश में उतारने का संकल्प लिया। कई बार हम लोगों से लोग सवाल करते हैं कि भाई दिल्ली का जो मॉडल है उसको यूपी में आप कैसे पूरा कर सकते हैं। दिल्ली का बजट साठ हजार करोड़ का है, यूपी का बजट साढ़े पांच लाख करोड़ रुपए का है। तो फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री शिक्षा, फ्री चिकित्सा, महिलाओं को बस की यात्रा फ्री, ये सारे सपने हम लोग उत्तर प्रदेश में भी पूरा कर सकते हैं।
लेकिन संजय जी, आबादी भी तो ज़्यादा है अगर हम दिल्ली
हाँ, तो आबादी ज्यादा है तो बजट भी ज्यादा है।
जी।
अगर दिल्ली का बजट साठ हजार करोड़ है तो यूपी का बजट साढ़े पांच लाख करोड़ रुपए है।
तो वो सारे कार्यक्रम जो हमने दिल्ली में चलाए वो उत्तर प्रदेश में भी चला सकते हैं। पैसे की कमी नहीं है, नीयत की कमी है और पैसों में भ्रष्टाचार है। स्कूल के लिए जो पैसा आता है वो मंत्री खा ले रहे हैं, पानी के लिए जो पैसा आ रहा है वो मंत्री खा रहे हैं, विद्यालय के लिए, अस्पताल के लिए जो पैसा आ रहा है वो मिनिस्टर्स खा रहे हैं। तो सरकार जब भ्रष्टाचार करने में लगी हुई है, नौकरियाँ नौजवानों को मिलनी है तो उसमें रिश्वत देनी है, थाने में एफआईआर करानी है तो रिश्वत देनी है, तहसील में काम कराना है तो रिश्वत देनी है, अस्पताल में काम कराना है तो यानी हर जगह जब भ्रष्टाचार का ही बोलबाला है तो कैसे कोई राहत लोगों को मिल पाएगी या कैसे उत्तर प्रदेश को तरक्की मिल पाएगी?
जी।
गन्ना किसानों का साढ़े चार सालों में एक भी रुपए इन लोगों ने नहीं बढ़ाया, साढ़े चार साल हो गए।
हम्म। जी।
तो ऊपर से तीन काला कानून आप और लेके आ गए, तो किसान हो, नौजवान हो, माताएँ बहनें हो, हर वर्ग व्यापारी हो, हर वर्ग दुखी है सरकार से।
हम्म। जी। अच्छा, जैसे मैं आपसे अगला सवाल मेरा ये है कि जैसे आपका जब भी हमला होता है हमेशा सीधा बीजेपी पे होता है, चाहे आप संसद से लेकर सड़क तक हो, चाहे दिल्ली से लेकर लखनऊ तक हो, टारगेट आपको।
आज सत्ता में कौन है? सत्ता में भारतीय जनता पार्टी है।
जी।
तो अगर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में है तो उसके कुकर्मों को, उसके गुनाहों को, उसकी गलतियों को जनता के बीच में बताना पड़ेगा, उनके खिलाफ हमें लड़ना पड़ेगा।
हम्म।
कोई दूसरी पार्टी सत्ता में होती तो हम उनसे लड़ते। आज कांग्रेस पार्टी पंजाब में सत्ता में है, हमारी लड़ाई कांग्रेस से है पंजाब के अंदर।
हम्म।
जहाँ बीजेपी सत्ता में है केंद्र में, वहाँ बीजेपी से लड़ाई है। जहाँ राज्य में बीजेपी सत्ता में है उत्तर प्रदेश में, वहाँ बीजेपी से लड़ाई है।
जी। अच्छा, जैसे आपने कल बयान जारी करवाया कि 403 सीटों पे आम आदमी पार्टी लड़ेगी, तो इसका कारण क्या है कि गठबंधन की जो बातचीत चल रही थी वो कहीं मटेरियलाइज नहीं हो पाई है क्या?
बिल्कुल ये आप लोग चला रहे थे गठबंधन की बातचीत। मैंने तो उस दिन भी कहा था कि हम लोग जो हम लोगों की मुलाकात हुई थी अखिलेश यादव जी को जन्मदिन की शुभकामनाएँ देने के लिए मैं गया था और उत्तर प्रदेश के राजनीतिक घटनाक्रम पे बातचीत हुई थी।
जी। हम्म।
तो गठबंधन के बारे में मैंने उस वक्त भी कहा था कि अगर इसके संबंध में कोई फैसला होगा तो जानकारी देंगे।
हम्म।
तो हम उत्तर प्रदेश में 403 सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं, सभी सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी और 403 सीटों पे हम तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं 403 विधानसभाओं में।
अच्छा।
और हाँ, हमने मेंबरशिप का अभियान चलाया डेढ़ महीने तक, उसमें लगभग एक करोड़ सदस्य हमने बनाए।
जी। हम्म।
तो बूथ लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे एक स्ट्रांग संगठन बना के, और जो हमारा सपना है केजरीवाल का जो मॉडल है दिल्ली का, फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री चिकित्सा, फ्री शिक्षा, महिलाओं को सुरक्षा, किसानों को फसल का दाम, नौजवानों को रोजगार और बेरोजगारी भत्ता, ये हम उत्तर प्रदेश में पूरा करके दें।
जी। हम्म। अच्छा, आम आदमी पार्टी का गोल क्या है उत्तर प्रदेश में? क्या बीजेपी को सत्ता से हटाना है या सत्ता पाना?
देखिए, हमारा सपना है एक बेहतरीन उत्तर प्रदेश बनाना, एक ऐसा उत्तर प्रदेश जहाँ महिलाएँ अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सकें, एक ऐसा उत्तर प्रदेश जहाँ बच्चों को नमक रोटी खाने को ना मिले मिड डे मील में, एक ऐसा उत्तर प्रदेश जहाँ पर किसान को उसके फसल का दाम मिले, उसको लाठियाँ ना झेलनी पड़े, एक ऐसा उत्तर प्रदेश जहाँ नौजवानों के हाथ को काम हो, उद्योग हो, व्यापार हो।
हम्म।
तो एक ऐसा उत्तर प्रदेश बनाने का हमारा सपना है और उसके लिए जनता हमें समर्थन देगी तो हम सारे वो सपने जो हमने दिल्ली में पूरा करके दिखाया है, उत्तर प्रदेश में भी पूरा करके दिखाएंगे। बल्कि उत्तर प्रदेश में तो और अतिरिक्त ताकत है, हमारे पास जमीनें हैं, हमारे पास कानून व्यवस्था है।
अच्छा, आपने तिरंगा यात्रा भी जो लास्ट आगरा में करी उसमें भी आप पे एफआईआर हुई, आज आपकी नोएडा में है, तो क्या आपको सरकार से डर नहीं लगता कि एफआईआर हो जाएगी, जेल भेज देंगे?
एफआईआर करने दीजिए आदित्यनाथ जी को। बच्चों की तरीके से रोज एफआईआर एफआईआर खेल रहे हैं आदित्यनाथ जी।
हम्म।
मेरे ऊपर पंद्रह मुकदमे उन्होंने कर दिए, अभी सोलहवां मुकदमा किया आगरा में जिसका जिक्र आप कर रहे हैं। इसके अलावा राष्ट्रद्रोह का मुकदमा लगा दिया, पार्टी का दफ्तर बंद कर दिया, हमारे कार्यकर्ताओं को पिटवाया, हमारे कार्यकर्ताओं को जेल भिजवाया।
हम्म।
ऑक्सीजन सिलेंडर से लगा हुआ ऑटो हम चला रहे थे कोरोना में, उसको बंद करवा दिया, पकड़वा दिया।
हम्म।
तो जो लोग इतनी छोटी मानसिकता से काम करते हैं, जो विपक्षियों को बिल्कुल कुचलने की मानसिकता से काम करते हैं, वो लंबी राजनीति नहीं कर सकते।
जी।
हमारे मुख्यमंत्री मुकदमा मंत्री हैं, उनको रात में सोते समय भी बदले की भावना से वो सोते हैं। मैं तो कई बार आश्चर्य करता हूं कि कैसे उनको नींद आती है। इतना नफरत भर के कोई आदमी शांति से कैसे रखता है? अपने आप को योगी संत महात्मा कहते हैं और दिन रात मुकदमे करते फिरते हैं।
जी।
हम लोग राष्ट्रद्रोही हैं, राष्ट्रद्रोह का मुकदमा आप लगा रहे हैं एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के ऊपर, तो ये क्या है? इस तानाशाही के खिलाफ मैं उनसे यही कहना चाहता हूं आदित्यनाथ जी से कि आपने अभी तक सोलह मुकदमे लिखे हैं, सत्रह सौ थाने हैं, हर थाने में मुकदमा लिख लीजिए, लेकिन उत्तर प्रदेश के लिए कुछ करिए तो। sanjay singh से आपको दुश्मनी निभाना है, आप जो चाहे करिए मेरे खिलाफ। और मैं आपको बता दूं कि मेरे खिलाफ जितना मुकदमा होता है उतनी ताकत मेरी और बढ़ती है। तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूं आदित्यनाथ जी को, को मेरी ताकत को, मेरी शक्ति को, मेरे मेरे पार्टी के कार्यक्रमों को और मजबूत करने के लिए मुकदमे लिख रहे हैं।
जी।
करते रहें और करें, कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा, आपने राम मंदिर का मुद्दा सबसे पहले उठाया और मतलब पूरे देश भर ने इसको देखा, तो इसका लॉजिकल एंड तक पहुंचेगा या सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट बन के रह जाएगा?
किया है ना मुकदमा मैंने मैंने ऐसा नहीं कि सिर्फ एक चुन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके या इसको कोई ऐसे मुद्दा बनाया।
जी। हम्म।
हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उसकी बाकायदा शिकायत भी की थाने में, और अब कोर्ट में भी गए हैं, न्यायालय में भी गए हैं, और वहां भी मुकदमा लिखाने के लिए एक सौ छप्पन तीन की याचिका हमने दायर की है।
जी।
उसमें पुलिस की रिपोर्ट मांगी गई है। आ, मैं ये पूछना चाहता हूं कि शाम को सात बज के दस मिनट पे दो करोड़ में एक जमीन खरीदी गई प्रभु श्री राम के नाम पे, और पांच मिनट के बाद सात बज के पंद्रह मिनट पे वही जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ में बेच दी जाती है।
हम्म।
बेईमानी का और भ्रष्टाचार का इससे बड़ा उदाहरण कहीं मिलेगा क्या आपको?
हम्म।
तो ये लोग ना राम के हैं, ना आम के हैं, ना काम के हैं।
न आम लोगों के लिए हैं, न किसी काम के हैं और न प्रभु श्री राम के हैं। तो इनके लिए तो मैं दो लाइनें पढ़ता हूं कि देखो ए दीवानों ऐसा काम ना करो और राम का नाम बदनाम ना करो।
जी।
प्रभु श्री राम के नाम पे देश के करोड़ों हिंदुओं की आस्था को चोट पहुंचाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
जी।
कानपुर के लोगों ने बैनर लगा दिया, चंदा चोरों से सावधान, भाजपा ही पहुंच के फाड़ रहे हैं उसको।
हम्म।
लोगों ने कहा भाई इसमें तुम्हारा तो नाम नहीं लिखा, बोले हमें पता है कौन है चंदा चोर। यह हालत हो गई उनकी।
अच्छा।
आप देखिए तिरंगा यात्रा नहीं निकालने दे रहे हैं।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी तिरंगा विरोधी पार्टी है। बावन साल तक उन्होंने देश की आन बान और शान तिरंगे को नागपुर के मुख्यालय पर नहीं फहराया।
हम्म।
ये इनका फर्जी राष्ट्रवाद है। तो अभी जो तिरंगा यात्रा पूरे उत्तर प्रदेश में हम लोग निकाल रहे हैं, उसके पीछे हमारी मंशा और हमारा मकसद यह है कि भारतीय जनता पार्टी का फर्जी राष्ट्रवाद बनाम आम आदमी पार्टी का सच्चा राष्ट्रवाद। भाजपा का राष्ट्रवाद है बच्चों को नमक रोटी खिलाना।
हम्म।
भाजपा का राष्ट्रवाद है कोरोना की महामारी में शमशान में लकड़ी नसीब न होना।
हम्म।
भाजपा का राष्ट्रवाद है मिड डे मील का पैसा खाना, कस्तूरबा में बच्चियों के खाने का पैसा खाना, ऑक्सीमीटर थर्मोमीटर का पैसा खाना। भाजपा का राष्ट्रवाद है अशिक्षा, भाजपा का राष्ट्रवाद है बीमार अस्पताल, भाजपा का राष्ट्रवाद है टूटी सड़कें, भाजपा का राष्ट्रवाद है नफरत फैलाना, भाजपा का राष्ट्रवाद है नौजवानों को रोजगार से वंचित रखना, भाजपा का राष्ट्रवाद है उद्योग धंधों से, व्यापार से व्यापारियों को वंचित रखना, भाजपा का राष्ट्रवाद है महिलाओं के लिए असुरक्षा पैदा करना। आम आदमी पार्टी का राष्ट्रवाद है अपने बच्चों को बेहतरीन विश्व स्तरीय शिक्षा देना। आम आदमी पार्टी का राष्ट्रवाद है नौजवानों के हाथ को रोजगार देना, काम देना, नौकरी देना, नौकरी ना दे पाओ तो बेरोजगारी भत्ता देना। हमारा राष्ट्रवाद है एक बेहतरीन अस्पताल हो, इलाज की व्यवस्था हो, दवा मुफ्त हो। हमारा राष्ट्रवाद है उत्तर प्रदेश के अंदर किसान को उसके फसल का दाम 24 घंटे के अंदर उसके खाते में पहुंच जाए, जब वो मंडी पे लेके अपना अनाज या अपना गन्ना पहुंचे। तो भारतीय जनता पार्टी के फर्जी राष्ट्रवाद के खिलाफ आम आदमी पार्टी का सच्चा राष्ट्रवाद हम जनता को अपने इस तिरंगा यात्रा के माध्यम से समझाएंगे। आजादी के 75 वर्षों के बाद उत्तर प्रदेश को जो सुविधाएं मिलनी चाहिए, उत्तर प्रदेश को जो कानून व्यवस्था मिलनी चाहिए, उत्तर प्रदेश को जो तरक्की और विकास मिलना चाहिए, वो आज तक हासिल नहीं हुआ। उसको हम पूरा करेंगे।
अच्छा, आपने अभी आस्था की बात करी। अभी दो तीन दिन पहले योगी जी जन्माष्टमी पे गए थे मथुरा, उन्होंने बोला कि मीट और मदिरा का यहाँ पे जो है सेवन बंद किया जाएगा। और जब अनलॉक होता है, जब प्रदेश अनलॉक होता है तो सबसे पहले ठेके ही खोले जाते हैं, रेवेन्यू की बात है।
नहीं नहीं उनके नहीं नहीं मेरा सवाल यह है कि उनके ही राज में सरकारी ठेके से शराब पी के 120 लोग अलीगढ़ में मर गए।
हम्म। जी।
जगह जगह शराब पीने से लोगों की मौत हो रही है उत्तर प्रदेश में।
एक घटना नहीं हुई, बागपत में हुई, मेरठ में हुई, अलीगढ़ में हुई, तमाम जिलों के अंदर आप देख लीजिए।
जी।
सरकारी ठेके से शराब मिल रही है, अवैध शराब, नकली शराब पिला पिला के लोगों की जान ले रहे हैं।
हम्म।
और मैं दूसरी चीज पूछना चाहता हूं, ये अकल आदित्यनाथ जी को साढ़े चार साल के बाद आई। मथुरा तो वहीं था ना,
बिल्कुल।
भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली वहीं पर थी, बदली तो नहीं थी।
हम्म।
तो मथुरा के लिए ये घोषणा पहले क्यों नहीं की साढ़े चार वर्षों में? क्या कर रहे थे आप? आपने अपनी पार्टी के नेताओं को पहले शराब पीने से मना किया क्या? मांस मदिरा खाने से मना किया क्या? फोटो और वीडियो दिखाऊं कितने भाजपाई शराब पीते हैं और मदिरा पीते हैं और मांस खाते हैं?
जी।
तो ये फर्जी बातें करके आप लोगों को गुमराह नहीं कर सकते। आप साढ़े चार वर्षों तक कुंभकर्ण की नींद सोते रहेंगे और छह महीने जब चुनाव का रह जाएगा तो आप ये सारे ड्रामे करेंगे और सोचते हैं कि इससे लोग भ्रमित हो जाएंगे।
जी।
ऐसा होने वाला नहीं है।
मतलब ये पॉलिटिकल स्टंट है आप ये कह रहे हैं।
बिल्कुल पॉलिटिकल स्टैंड है भाई। हम तो कह रहे हैं साढ़े चार साल से मथुरा तो वहीं था ना, भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली वहीं थी।
जी। हम्म।
आपने शराब बंद करने के लिए क्या कार्रवाई की साढ़े चार वर्षों में?
हम्म।
मांस मदिरा बंद करने पे क्या कार्रवाई की? आपने अपने पार्टी के नेताओं को किस मीटिंग में कहा कि भाई मांस मदिरा बुरी चीज है, नहीं लेना चाहिए?
जी।
कहा कभी? अब ड्रामा चुनाव आ गया है तो आप लोग नए नए ड्रामे खड़े करते हैं।
अच्छा, दूसरा भी जैसे कल्याण सिंह जी की देहांत हुआ तो सीधा जो बीजेपी का हमला था वो समाजवादी पार्टी पे, कभी अखिलेश को कह रहे हैं कि वो नहीं आए।
देखिए, वो उन विषयों में मैं नहीं जाना चाहता।
जी, आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
मैं तो सिर्फ एक सवाल पूछता हूं, मैं सिर्फ एक सवाल पूछ रहा हूं, क्या भारत के तिरंगे से बड़ा कोई झंडा हो सकता है क्या?
जी।
और कल्याण सिंह जी के शव पर तिरंगे झंडे के ऊपर कमल का झंडा रखना भारतीय जनता पार्टी की मानसिकता को उजागर करता है। यह स्पष्ट करता है कि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र के ध्वज के विरुद्ध है, भारतीय जनता पार्टी तिरंगे के खिलाफ है। तो इसलिए उन पूरी घटनाओं के विस्तार में मैं नहीं जाना चाहूंगा। मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि कम से कम थोड़ी अकल लाओ भाजपाइयों अपने अंदर। राष्ट्र ध्वज से बड़ा तुम्हारा झंडा नहीं है।
हम्म।
तुम्हारी पार्टी का झंडा तुम्हारे लिए प्रिय हो सकता है, लेकिन भारत का झंडा, तिरंगा झंडा, ये हिंदुस्तान के 130 करोड़ लोगों की आन बान और शान है, उसको अपमानित करने का काम मत करो।
जी। अच्छा, जैसे अभी अखिलेश यादव ने बोला कि ओबीसी पे कास्ट सेंसस होना चाहिए, तो इसमें आम आदमी पार्टी का क्या स्टैंड है?
कास्ट सेंसस कराना चाहिए, इसमें क्या दिक्कत है? इसमें क्या दिक्कत है? किन जातियों की क्या परिस्थिति है, किन परिस्थितियों में वो लोग जी रहे हैं, रह रहे हैं, इसमें कास्ट सेंसस कराने में प्रॉब्लम क्या है?
हम्म।
भाजपा भाग क्यों रही है उससे?
और दूसरा, जैसे अभी आपने जी।
और एक चीज मैं आपको और बता दूं, बहुत स्पष्ट जान लीजिए, मैं बार बार कहता हूं, लोग मेरी बात को मानते नहीं।
हम्म।
ये लोग देश के, देश को बेचने वाले लोग हैं। आप देखिए, पहली सरकार आजादी के बाद 75 वर्षों में ऐसी आई है जो कह रही है हम देश को बेचने का प्रोग्राम बना रहे हैं।
हम्म।
अब तक सरकारें देश को बचाने का प्रोग्राम बनाती थी।
हम्म।
मोदी जी की सरकार चाय बेचते बेचते अब देश बेचने पर आ गई। अब कह रहे हैं हम देश को बेचने का प्रोग्राम बना रहे हैं।
हम्म।
और कितनी संपत्ति बनानी है इनको? 6 लाख करोड़ रुपए। कैसे बनानी है इनको? क्या करना है इनको? सेल बेच रहे हैं, रेल बेच रहे हैं, खेल बेच रहे हैं, सड़क बेच रहे हैं, बिजली बेच रहे हैं, पानी बेच रहे हैं, बैंक बेच रहे हैं, कोल बेच रहे हैं, पूरा हिंदुस्तान बेच रहे हैं और कहीं से कोई आवाज नहीं।
हम्म।
ये राष्ट्रवादी लोग हैं, ये देश को बेचने वाले लोग हैं। इनसे अगर हिंदुस्तान सावधान नहीं हुआ तो पकौड़ा योजना के बाद अब कटोरा योजना लेके आ जाएंगे ये। पहले तो बोला ना नौजवानों को पकौड़े का ठेला लगाना चाहिए, अब कह रहे हैं कटोरा लेके भीख मांगना चाहिए, हम सब कुछ बेच देंगे और आरक्षण की व्यवस्था भी खत्म हो जाएगी।
जी।
जब आपके सारे सरकारी कंपनियां, सारे पीएसयू, सारे सार्वजनिक उपक्रम बिक जाएंगे तो आरक्षण कहां रहेगा?
जी।
ना पिछड़ों का आरक्षण, ना दलित का आरक्षण, ना आदिवासी का आरक्षण, ना गरीब सवर्णों का आरक्षण। अब तक आरक्षण खत्म होता था तो सवर्ण खुश होते थे, कई बार नारे लगाते थे, बहुत अच्छा हुआ आरक्षण खत्म खत्म खत्म, ये सरकारी कंपनी बिक गई, ये तो प्राइवेट हो गया। अब तो तुम्हें भी आरक्षण है, गरीब सवर्णों को भी आरक्षण है। अब तो जब सरकारी कंपनियां बिक गई तो आरक्षण खत्म, आरक्षण कहां लागू होगा?
हम्म। अच्छा, आप हमेशा कानून व्यवस्था पे हमला करते हैं, लेकिन जैसे मुख्यमंत्री जब सत्ता में आए तो उन्होंने एंटी रोमियो स्क्वाड शुरू किया, वो क्लेम करते हैं हमने डेढ़ सौ से ज़्यादा एनकाउंटर कर दिए।
अरे भाजपा के नेताओं के नाम बलात्कार की घटनाओं में आए हैं, ये क्या एंटी रोमियो की बात करेंगे?
हम्म।
हाथरस में गरीब की बेटी को रात में 2 बजे जला दिया गया, मां-बाप चीखते रहे, चिल्लाते रहे, उनको उनकी बेटी की लाश नहीं दी गई। कानून व्यवस्था की आप बात कर रहे हैं? कोरोना की महामारी में लोगों को लकड़ियां नसीब नहीं हुई शमशान में, टीन सेट लगा के लाशें छिपाई गई। कानून व्यवस्था की आप बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर? दिन दहाड़े संजीत यादव का अपहरण करके कानपुर में हत्या कर दी गई, जयप्रकाश पाल का सीओ के सामने, एसडीएम के सामने हत्या कर दी गई बलिया के अंदर,
हम्म।
दिन दहाड़े। कानून व्यवस्था, तीन तीन बार के एमएलए की हत्या हो जा रही है पुलिस की मौजूदगी में।
तो ये कानून व्यवस्था आदित्यनाथ जी के राज में बद से बदतर हुई है। एक उदाहरण मैं देता हूं, एक व्यापारी थे इंद्रकांत त्रिपाठी, और उन्होंने वीडियो बनाया एक हफ्ते पहले कि मुख्यमंत्री जी हमसे एसएसपी पाटीदार रंगदारी मांग रहा है, अगर मैं रंगदारी नहीं दूंगा तो कह रहा है हत्या करा देगा, और एक हफ्ते बाद उसकी हत्या हो गई।
जी।
पाटीदार के ऊपर 302 का मुकदमा है। आपने अब तक सुना होगा चोर फरार, डकैत फरार, माफिया फरार, स्मगलर फरार, उत्तर प्रदेश में एसएसपी फरार है, उसकी गिरफ्तारी नहीं कर पा रहे हैं आदित्यनाथ जी, जो एक व्यापारी की हत्या का अभियुक्त है। आप कानून व्यवस्था की बात कर रहे हैं। ये वो पार्टी है, याद रखिएगा, ये एक मनहूस पार्टी है। इसने 2017 के चुनाव में कहा था गांव-गांव में शमशान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, होना, और इन लोगों ने गांव-गांव में शमशान बना दिया। इन बेईमानों ने कोरोना की महामारी में गांव-गांव में शमशान बना दिया। तो ऐसी मनहूस पार्टी को उत्तर प्रदेश की सत्ता से अगर उत्तर प्रदेश की जनता उखाड़ कर नहीं फेंकेगी तो ये शमशान बनाने वाली विचारधारा है। हमें शमशान बनाने वाली विचारधारा नहीं चाहिए, हमें स्कूल बनाने वाली, अस्पताल बनाने वाली, उद्योग धंधे देने वाली, किसानों को फसल का दाम देने वाली विचारधारा चाहिए।
जी।
ये शमशान बना रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं ना किस तरह के लोग हैं।
आपने अभी जैसे कोरोना की बात करी, अभी दो दिन पहले की खबर थी कि फर्रुखाबाद में अड़सठ लोगों की मौत हो गई बुखार की वजह से, और जिसमें से 40, 40 बच्चे थे।
अरे मुख्यमंत्री के गृह जनपद में गोरखपुर में चौसठ बच्चों की जान ऑक्सीजन की कमी से चली जाती है। ये वो राज है, ये वो राज है जहां पे डेंगू से अब तक अड़सठ बच्चे फिरोजाबाद में उनकी जान जा चुकी है। कोई पूछने वाला है? जापानीज इंसेफेलाइटिस का नाम इन्होंने बदल के दूसरी बीमारी रख दिया है। अब आपको बुखार हो रहा है, जापानीज बुखार हो रहा है, पता नहीं चल रहा है, ये सारा दिमागी बुखार फैला हुआ है पूर्वांचल गोरखपुर के इलाके में, नहीं जान सकते आप। तो आ, मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि आ, इनके विचार क्या हैं, उत्तर प्रदेश को लेकर सपना क्या है। नफरत के बीज बोओगे तो नफरत पैदा होगी, मोहब्बत के बीज बोओगे तो मोहब्बत पैदा होगी, एकता के बीज बोओगे तो एकता पैदा होगी, तरक्की के बीज बोओगे तो तरक्की पैदा होगी। इनको दिन रात खाली मुकदमे करने हैं, विपक्षियों का दमन करना है, लोगों के घर गिराने हैं, बुलडोजर, यही सब करने में लगे हुए हैं लोग।
जी।
और उसी में कुछ लोग खुश होते रहते हैं, वाह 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 वाह। बस प्रदेश का क्या हुआ?
क्या हुआ हमारे बच्चों का? नमक रोटी खा रहे हैं वो। और आप जैसे पत्रकार अगर खबर लिख देंगे कि नमक रोटी मिल रही है मिड डे मील में तो उठा के अंदर कर देंगे आपको।
जी। अच्छा संजय जी, भ्रष्टाचार पे सरकार हमेशा कहते हैं कि अब तो भ्रष्टाचार सरकार में रहा ही नहीं है, लेकिन हाल में सुप्रीम कोर्ट ने साफ बोला कि अभी सुपरटेक के मामले में कि नोएडा अथॉरिटी के चेहरे से भ्रष्टाचार टपकता है, तो आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
अरे भाई, योगी सरकार के अंग अंग से भ्रष्टाचार टपकता है। वो तो सिर्फ नोएडा अथॉरिटी पे माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने एक कमेंट किया है। योगी सरकार के अंग अंग से भ्रष्टाचार टपकता है। मैंने तो इनको संज्ञा भी दी थी, योगी बाबा और चालीस चोर।
जी।
पूरी सरकार में भ्रष्टाचारियों की एक जमात इकट्ठा है। पानी चोरी कर रहे हैं, चंदा चोरी कर रहे हैं, कस्तूरबा में बच्चियों के खाने का पैसा खा रहे हैं, स्टेशनरी का, कपड़े का पैसा खा रहे हैं, मिड डे मील का पैसा खा रहे हैं, कोरोना की महामारी का पैसा खा रहे हैं, वेंटिलेटर जो बच्चों के लिए आया उसका पैसा खा रहे हैं। आठ लाख का वेंटिलेटर बाईस लाख में खरीदा है इन लोगों ने। और सब में मैंने लोकायुक्त की शिकायत की है, न्यायालय में शिकायत की है, और हम इनको छोड़ेंगे नहीं।
अच्छा, मेरा आखिरी सवाल ये है कि आप खुद उत्तर प्रदेश से आते हैं, तो आपने कई सरकारें देखी होंगी, और अगर आज की तारीख में हम माहौल जो है, हम जो बात करें कि आपने अखिलेश का भी गवर्नेंस देखा, योगी का भी गवर्नेंस देखा, तो as a resident of Uttar Pradesh how do you rate them?
हम तो आज की आज की गवर्नेंस देख रहे हैं, और आज की गवर्नेंस ने उत्तर प्रदेश को बद से बदतर बना दिया। पिछली सरकारों ने जो गलतियां की, जनता ने उनको चुनाव में हरा दिया। आज जो सरकार है उसके भ्रष्टाचार को भी हम देख रहे हैं, उसके गुंडा राज को भी देख रहे हैं, उसके राज में किसानों की क्या हालत है, बर्बरता किस तरह से उनके साथ हो रही है ये भी देख रहे हैं, नौजवानों को किस तरीके से दौड़ा दौड़ा के पीटा जा रहा है ये भी देख रहे हैं, और शिक्षा मित्र सुहागिन महिलाओं को कैसे सर मुड़वाना पड़ रहा है वो भी देख रहे हैं।
जी।
तो हम तो बाबा जी का राज देख रहे हैं, बर्बाद कर दिया उत्तर प्रदेश को।
ठीक है संजय जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत के लिए। तो, तो ये थे sanjay singh जिन्होंने बेबाकी से अपनी बात रखी।
नमस्कार आपके दर्शकों।
पुरुषार्थ आराधक NewsNow.